नमस्कार, जय साई राम। मैं Brij mohan suri, motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। ये चैनल आपका अपना चैनल है। आप जानते हैं प्रतिदिन मैं एक नया विषय लेकर आपके समक्ष हाजिर होता हूं। तो आज नया विषय लेकर मैं हाजिर हूं। तो आइए सुनते हैं आज का नया विषय।
जय साई राम। अब हम बात करेंगे 4 October 2020 के उपाय की। 4 October 2020 को रविवार का दिन है और रविवार का उपाय करना है। रविवार का उपाय सूर्य को बलि करता है। साथ में मैं आपको बताऊंगा कि यदि परिवार में कोई सदस्य बार-बार हॉस्पिटल पहुंच जाता है या कोई सदस्य बार-बार पुलिस स्टेशन पहुंच जाता है या किसी पर अदालती चक्कर हो रहे हैं, तो इन सब के लिए क्या टोटका होना चाहिए ये भी मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उपाय की। उपाय में हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, हमने इसको समझना है और अच्छी तरह से समझा कीजिए और पूरी वीडियो देखा कीजिए, क्योंकि एक भी पक्ष यदि रह जाए तो नुकसान हो जाता है। इसीलिए मेरी कोशिश होती है कि आपको विस्तार से समझाया जाए ताकि आप अच्छी तरह से समझ जाएं। क्या उपाय है रविवार का? रविवार के दिन आप एक लौंग लीजिए, लौंग, एक लौंग लीजिए और उस पर लाल धागा, कोई भी लाल धागा लपेट दीजिए। एक लौंग लीजिए, उस पर कोई भी लाल धागा लपेट दीजिए और उसको गुड़ में दबा दीजिए। गुड़ का एक छोटा सा पीस लीजिए, उसमें किसी पेचकस से या किसी भी नुकीली चीज़ से थोड़ा सा छेद करके ये लौंग उसमें दब प्रेस कर दीजिए और ऊपर से गुड़ से ही उसको भर दीजिए। अब ये जो गुड़ है आपने अपने घर की छत से ज़ोर से फेंक देना, और यदि आसपास कोई कच्ची जगह है तो वहाँ फेंक दें। यदि ऐसा नहीं कर सकते हैं तो फिर रोड पर जाकर जहाँ कच्ची जगह हो वहाँ फेंक दें, जल प्रवाह कर दें। ये दान नहीं करना है, धर्म स्थान में नहीं चढ़ाना है, बस इतना ही करना है। इससे आपको बहुत अधिक लाभ होगा और आप बहुत बड़े-बड़े नुकसान वगैरह से बच जाएंगे। ये बहुत अच्छा टोटका मैंने आपको बताया है जो आपको बड़े-बड़े नुकसान से बचाकर आपको लाभ दिलाएगा और आपके प्रभाव को बढ़ाएगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा और आप तेज़ी से आगे बढ़ने के लिए खुद ही ललायित हो जाएंगे।
क्योंकि जब हमारे सूर्य उच्च के हो जाते हैं तो हमें लाभ मिलने लगता है। जब सूर्य नीच के हो जाते हैं तो बहुत प्रॉब्लम होती है। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, आजकल यदि हो रही है, नमक कम लग रहा है, कमर दर्द, सर दर्द रहती है, तो समझ जाना चाहिए कि सूर्य वीक है। ऐसे व्यक्तियों को गुड़ दान का उपाय आठ या दस दिन लगातार करना चाहिए। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके पुलिस स्टेशन में या हॉस्पिटल में चक्कर लग रहे हैं तो क्या टोटका होना चाहिए जो आपको इन नुकसानों से बचाएगा। देखिए, जिन व्यक्तियों को बार बार हॉस्पिटल जाना पड़ रहा है, बीमार हो जाते हैं और हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं, पुलिस केस हो जाता है या पुलिस स्टेशन पहुंच जाते हैं या अदालत पहुंच जाते हैं, तो इन लोगों को यहाँ से बचाने के लिए हमें क्या करना है, आज मैं आपको ये टोटका बताने वाला हूँ। जिन लोगों को पुलिस स्टेशन बार बार जाना पड़ता है उनको चाहिए कि पुलिस स्टेशन का पानी रोज़ाना पीना शुरू कर दें। इससे वो केसों में फंसना बंद हो जाएंगे। अदालत के का पानी पिएं, पुलिस स्टेशन का पानी पिएं, किसी एक का पी लें। और इसी तरह जो हॉस्पिटल जिनको बार बार जाना पड़ता है वो हॉस्पिटल का पानी पीना शुरू कर दें या हॉस्पिटल में जाकर कैंटीन में चाय पिएं, बिस्किट खाएं, तो उनको भी हॉस्पिटल से काफ़ी राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। यदि आप जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप करें, फ़ोन मत करें, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाएगा। जन्म कुंडली में बहुत सारे योग होते हैं, जन्म कुंडली बहुत सारे ग्रह होते हैं, जब उनका उपाय मेन रूप से किया जाता है तो पूर्ण रूप से लाभ मिलता है।